नमस्ते दोस्तों, मैं मोरे वर्षा आपके अपने YouTube channel पर स्वागत करती हूँ। आज हम डॉक्टर नीरजा माधव द्वारा लिखित बैठन यह कहानी देखने वाले हैं और इस कहानी को शुरू करने से पहले हम इस कहानी के पात्र एवं इस कहानी के विषय पर चर्चा करेंगे। इस कहानी में प्रमुख रूप से पशुपति, जिसका नाम ही पुतान है, और एक गरीब बच्चा है, शीला जो पुतान की बहन है, और पुतान की माँ, मैडम, दाई, इस तरह इस कहानी में प्रमुख पात्र आते हैं। ठीक है, अब इस कहानी का जो विषय है, कहानी में गरीबी का चित्रण है। गरीबी के कारण शिक्षा से दूर रहने की जो व्यवस्था या मजबूरी है, इसका भी चित्रण है। सरकारी योजनाओं का लाभ ज़रूरतमंद लोगों को नहीं मिलता, ये भी हम इस कहानी के माध्यम से देखते हैं। और पुतान की शिक्षा अधूरी रहने का कारण जो गरीबी है या उसकी जो इच्छा है कि वो शिक्षा अर्जित करे, वह इच्छा अपूर्ण रह जाती है। और पारिवारिक तनाव का सबसे बड़ा अगर कोई कारण है तो वह है गरीबी। यह इस कहानी के विषय में आते हैं। अब इस कहानी के विषय के अलावा इस कहानी का जो परिचय है या इस कहानी का सारांश रूप में हम उसकी कथा को देखेंगे कि कहानी की जैसे शुरुआत, इस कहानी की शुरुआत जैसे पुतान एक गांव का नाम भी दिया है और पुतान उस बच्चे का नाम भी है जो उस गांव का रहने वाला है और उसका असली नाम पशुपति है। उस बच्चे के या पुतान के इर्द गिर्द या पुतान को लेकर ही यह कहानी चलती है, लेकिन उसे शहर में जैसे पुतान नाम से ही या गांव के नाम से ही जाना जाता है या लोग बुलाते हैं। पुतान उसका परिवार जो कुछ है वो बहुत गरीब है, बहुत ही गरीब ज़्यादा है और उसकी अपनी बहन के घर पढ़ने के लिए उसकी माँ ने उसे भेजा हुआ है, जहाँ पर अपनी बहन की वह मदद भी करता है, जीजा के लिए टिफ़िन या खाना पहुँचाने का काम भी करता है, कुछ सब्जियाँ बेचने का काम भी वह करता है। जैसे सब्जियाँ बेचकर जो कुछ पैसे इकट्ठे होते हैं उन पैसे को वो एकत्रित कर रहा है या जमा कर रहा है। किस लिए? क्योंकि उन पैसों से वह अपनी यूनिफॉर्म या स्कूल की जो ड्रेस है वह सिलाना चाहता है। वह अपनी बहन की व्यवस्था को या बहन की मजबूरी को अच्छी तरीके से समझता है। गरीबी ज़्यादा है, कमाने वाला एक ही हाथ है जो बहन का पति या इसके जीजा जी। घर में खाने में ज़्यादा कुछ पकवान वगैरह नहीं बनते, लेकिन पेट भर कहाँ खाना भी कभी कभी नसीब नहीं हो सकता। या जो एक तरह से घर में जो रहने वाले लोग हैं उनके अलावा पुतान भी उस घर में जाकर रह रहा है। मतलब ये मजबूरी है और मजबूरी के अलावा भी एक व्यवस्था है, गरीबी की व्यवस्था, और इसका चित्रण हमें इस कहानी के माध्यम से मिलता है। और वह भी अपने आप को अपने बहन पर या जीजा पर बोझ लग रहा है या बोझ समझता है अपने आप को, और वह यह तक बोलता है कि उसे शिक्षा ग्रहण करने की बहुत ही इच्छा है, वो पढ़ना चाहता है, पढ़ लिख कर अच्छा आदमी बनना चाहता है और अच्छा आदमी इसीलिए कि वो अच्छा कमा सके। और कहानी की शुरुआत में जैसे हम देखते हैं कि गरीबी दिखाई जहाँ पुतान सब्जियां बेच रहा है, पर लोगों के सामने वह अपनी गरीबी का प्रदर्शन नहीं करना चाहता, कहीं भी अपनी गरीबी का वो चित्रण या गरीबी के बारे में बात करना नहीं चाहता। उसे बहुत सारे सवाल सामने वाले लोगों की तरफ से, जहाँ जहाँ वो सब्जियां बेचने जाता है वहाँ वहाँ से उसको जो सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन वह उसका जो उत्तर देना ज़रूरी नहीं समझता या देना नहीं चाहता। नाम, गांव, शिक्षा, माता पिता, कहाँ रहते हो, क्या करते हो, कौन सी स्कूल में पढ़ते हो, इस इस तरह के प्रश्न उसको पूछे जाते थे। पर लोगों के वह जान पहचान ज़्यादा बढ़ाना नहीं चाहता, क्योंकि उसके बहन ने उसको कह के रखा है कि वो लोगों के साथ ज़्यादा जान पहचान न बनाए, क्योंकि उसके बहन ने ऐसा बोला हुआ है क्योंकि लोगों के साथ ज़्यादा बातचीत नहीं करनी है। स्कूल जाने से पहले वह सारा काम करता है या बाद में वह स्कूल भी जाता है। घर में उसके जीजा जी का जो रवैया है वो बहुत तीखा है, हमेशा चिड़चिड़ चिड़चिड़ करते रहते हैं और चिड़चिड़ापन ज़्यादा होने के कारण ये हमेशा अपने जीजा से डरता है। एक दिन सूखी लकड़ियाँ न होने के कारण बहन ने खाना नहीं बनाया और उसके जीजाजी वैसे ही जो काम पर चले गए हैं। ये जब सब्जियां बेच कर आता है और इसको स्कूल जाना है, फिर भी वह बच्चा जो पैसे जमा करके चार पाँच रुपए लेकर आया वो बहन को देता है और कहता है कि इससे मैं सूखी लकड़ियाँ लेकर आ जाऊंगा। लेकिन बहन कहती कि नहीं, ये पैसे तुम इसमें खर्च मत करो, अपने बैठन में संभाल के रखो ताकि इससे एक अच्छी यूनिफॉर्म तुम्हारे लिए बनाई जा सके। अब जब वो बैठन में जो उसने सब्जियां बेचकर लाए हुए पैसे वो रखता है या रखने जाता है तो अपनी पुरानी यादों में वह फिर से बह जाता है। मतलब उसको अपनी पुरानी यादें आ जाती है जब वहाँ अपने गांव में वो रहता था, अपने माता पिता के पास रहता था, माता किस तरह खाना बनाती थी, पिता किस तरह भजन या पूजा अर्चा करते थे या खेतों में काम करने चले जाते थे। आने के बाद पिता के पैर दबाना या माँ के पैर दबाना, ये उनको पानी देना, ये सब तरह की सेवाएं ये जो पुतान करता था। लेकिन अब वो सेवा कौन करेगा, ऐसा भी प्रश्न उसके मन में है। और अपनी माँ को वह बहुत याद कर रहा है, अपने बैठन को, या बैठन का अर्थ होता है वह दफ्तर या वह बैग या एक तरह से एक तरह की ऐसी थैली जिसमें ये सारी स्कूल की चीज़ें रखी जा सके। ऐसी ऐसा जो कपड़े का, पुराने कपड़े का बनाया गया जो बेठन है वह उसके माँ ने बना कर दिया था। और किस तरह बनाने से पहले उसने जिद की थी और तुरंत बनाने के बाद उसका उपयोग करने के लिए जैसे वह उतावला हो जाता है और जैसे ही उस बेठन में कुछ चीज़ें रखने और उसको गांठ बांधने की कोशिश करता है तो उस बेठन की एक डोरी टूट जाती है। माँ कहती है कि मैं अगले दिन इसको नई डोरी या उस डोरी को गांठ मार के दे दूंगा, लेकिन ऐसा होने से पहले ही दूसरे दिन ही उसकी बहन आई थी और उस बहन के साथ ये उस अपने बहन के साथ शहर में रहने के लिए आ गया है। इसलिए अपने माँ को वो बहुत याद कर रहा है। अपनी माँ को याद करते करते उसको सारी वो गांव की चीज़ें या गांव का माहौल, घर का माहौल, और माँ ने यहाँ आने से पहले बहन को किस तरह मनाया था कि अपने भाई को शहर में पढ़ाने के लिए लेकर जाओ, ये सारी चीज़ें उसको याद आ रही है। बहन भी मन से उसको लेकर नहीं जाना चाहती क्योंकि उसकी भी व्यवस्था है, मजबूरी है, पति क्या कहेंगे, और पहले से ही घर में बच्चे और घर चलाना मुश्किल है शहर में रहकर। फिर भी अपनी माँ की बात वह टालती नहीं और भाई के भविष्य के लिए उसको लेकर जाने की जो इच्छा है वह पूरी करती है और मान जाती है। और उस गांव से या माँ को छोड़कर आने से पहले वाली जो रात है उस दिन माँ बेटे या पुतान और उसकी माँ बहुत रोए थे और पुतान की माँ ने उसे अच्छी तरीके से समझा भी दिया था कि किस तरह शहर में रहना है। जीजा जी थोड़े से तीखे स्वभाव के हैं, लेकिन फिर भी तुम्हें अपने बहन के लिए वहाँ पर जो कुछ है एडजस्ट करना है और कुछ भी पलट के जवाब नहीं देना है, जैसा है वैसा रहना है, ऐसा समझा। पुतान यहाँ पर बहुत ही समझदार लड़का है, छोटी उम्र में भी काफ़ी समझदार है और अपने बहन के साथ रहकर वह उस परिस्थिति में अपने आप को ढाल देता है और वैसे ही जीने की कोशिश करता है। लेकिन जैसे ही स्कूल में जाना या उस दिन जैसे ही वो जिद करके स्कूल जाता है, क्योंकि एक जैन मंदिर में इसके स्कूल के बच्चों को मैडम लेकर जाने वाली है, उस दिन वो अपने स्कूल जा रहा है या जाने से पहले उसकी बहन उसको जाने से मना करती है क्योंकि वो कहती है कि आज थोड़ी धूप अगर निकली तो जो कुछ भीगी लकड़ियां हैं उसको हम सुखाने के लिए बाहर डाल देंगे, तुम आज स्कूल मत जाओ। लेकिन पुतान अपनी बहन को समझाता कि आज स्कूल की मैडम जो है बाहर जैन मंदिर में बच्चों को लेकर जाने वाली है, वहाँ एक कार्यक्रम है और हो सकता है उस कार्यक्रम में कुछ खाने के लिए भी मिले और स्कूल वो जाए जाएगा, ऐसा वह अपने बहन को समझाता है और स्कूल ऐसे ही भूखे पेट वो चला जाता है। उसको आशा है कि कार्यक्रम में उसको कुछ न कुछ मिलेगा खाने को, लेकिन स्कूल जाते जाते उसको देर हो जाती है और स्कूल जाने के बाद मैडम उसको बहुत डांटती है और डांटने के बाद ये कहती है कि अब तुम देर हो गई और इसका मुबदला ये है या इसके लिए शिक्षा ये उसे सुनाई जाती है कि वह स्कूल में ही रहकर सभी बच्चों के बैग संभालेगा।
और उसको कार्यक्रम में लेकर नहीं जाया जाता है, उसको बैग संभालने के लिए रखा जाता है। उस स्कूल की एक दाई है और वह दाई उसे बड़ी ममता से उससे एक बात पूछती है कि तुमने खाना खाया है? तब वो कहता है नहीं। उसकी जो बैग है या उसका जो जिसे दफ्तर कहा जाता है या बैठन, उसमें वह टटोल कर देखती है कि इसने टिफ़िन लाया है कि नहीं। उसके बैग में कुछ भी नहीं है, वह खाली है, ना ही किताबें हैं ना ही टिफ़िन है। फिर वो दाई उस पर एक तरह से प्रेम भाव हो या ममत्व हो, उसका जो जागृत होता है और एक दूसरे स्कूल के बच्चे के बैग से टिफ़िन निकाल कर उसको दे देती है और उसमें जो दो रोटी है, दो रोटी में से एक रोटी खाने की इजाज़त उसको दी जाती है। जो एक रोटी खाकर उसकी भूख तो मिट जाती है, लेकिन कार्यक्रम वह अपने ही गेट या स्कूल के गेट पर चढ़कर वह कार्यक्रम का आनंद ले रहा है, कार्यक्रम देख रहा है। और जैसे ही कार्यक्रम खत्म खत्म होता है या उस कार्यक्रम में ऐसा दिखाया गया है कि जहाँ पर पंछियों को उड़ाया जा रहा है, जहाँ पर कबूतरों को उड़ाया जा रहा है और मतलब पंछियों को या पक्षियों को आज़ाद करने की भूमिका वहाँ है, लेकिन एक तरफ आज़ादी गरीबी के कारण एक तरफ गुलामी है, जहाँ बच्चे भूखे हैं, शिक्षा से वंचित है, ऐसे भी लोग वहाँ पर स्थित हैं। लोग तरह तरह के कार्यक्रम कर रहे हैं। अब पुतान की भूख तो समाप्त हो गई है, अब पुतान वहाँ बैठा है, लेकिन दाई उसे बता दी कि बताना मत। वो डरता है, पहले आत्मग्लानि होती है उसे, किसी का दूसरे का टिफिन वो चुरा कर खा रहा है, लेकिन फिर भी भूख के आगे किसी की नहीं चलती और वह खाता भी है। जब कार्यक्रम जो समाप्त होने के बाद सभी बच्चे और मैडम वापस आ जाती है, तो वह जो बच्चा जिसके बैग से निकाल कर टिफ़िन इन लोगों ने खाया था, वह जो बच्चा है शिकायत करता है मैडम से आकर और कहता है कि मेरे टिफ़िन से किसी ने जो रोटी है वह खा ली है। तब मैडम को लगता है एक तो पुतान था, नहीं तो दाई माँ। दाई माँ और पुतान को बुलाकर हाजिरी ली जाती है, मतलब उनको फटकारा जाता है, तुम दोनों में से कोई भी जो कुछ है गुनाह कबूल करो, किसने ये टिफ़िन खाया है। तब पुतान अपनी जो कुछ गलती है या, या अपना अपराध है वो स्वीकार कर लेता है, क्योंकि उसे लगता है कि दाई माँ की नौकरी चली जाएगी इसके वजह से। दाई माँ को भी बहुत फटकार मिलती है, पुतान को एक चपट भी मारी जाती है। इससे ये सिद्ध होता है कि मैडम पहले से क्रोधित है और पुतान ने चुरा कर जो टिफ़िन खाया है इसकी शिक्षा उसको मिलती है और उसको ये तक बोला जाता है कि तुम कल आते समय अपने माँ बाप को स्कूल में या अपने जो कुछ बहन जीजा जी को लेकर स्कूल में आना है। ये जब उसको पता चलता है पहले से घर में बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, बहुत सारी समस्या है, जीजा जी का स्वभाव कैसे है और वो कैसे आएंगे स्कूल में और आकर क्या बता देंगे, स्कूल में एडमिशन लेकर एक महीना हो गया है, ये फिर भी इसके जो बैठन में या अच्छे अच्छी किताबें नहीं है, कुछ भी किताबें तो है ही नहीं, अच्छा यूनिफॉर्म नहीं है, कपड़े नहीं है। और शिक्षा लेने के लिए ये आया तो आया तो है, लेकिन शिक्षा की जो कुछ सहायक सामग्री होती है वह उसके पास नहीं है। इसका अभाव होने के कारण वह शिक्षा अर्जित नहीं कर पा रहा है। और यहाँ पर हम एक बात स्पष्ट रूप से देखते हैं कि पुतान की बहुत पढ़ने की इच्छा होने के बावजूद भी वह पढ़ नहीं पाता है। यह उसकी विवशता, यह उसकी मजबूरी गरीबी के कारण हो गई है। और ये होता है, लेकिन वह अपने स्कूल से जाते जाते ये सोचता है कि जो भी जो कुछ उसने पैसे जमा किए उससे वह गांव वापस जा सकता है, लेकिन स्कूल में नहीं आ सकता। और स्कूल में न आने का वह निर्णय वहाँ पर कहानी को समाप्त कर देता है। और इस कहानी से हमें ये पता चलता है कि सामाजिक व्यवस्था तो है ही, सामाजिक व्यवस्था में ऐसे कितने लोग हैं, शासन की बहुत सारी योजनाएं हैं, जैसे वहाँ पर शिष्यवृत्ति की जो योजना है स्कूल में, वो शिष्यवृत्ति होने के बावजूद भी पुतान को वह शिष्यवृत्ति का लाभ दिया नहीं जाता, या उसकी हालत देखकर जो मैडम है या स्कूल के टीचरों का उसकी तरफ जो रवैया है वो हमें कहीं ना कहीं खटकता है। और इसको देखकर हमें लगता है कि पुतान जैसे कितने ही लोग या कितने ही बच्चे होंगे जो शिक्षा से वंचित है, अपने बैठन के लिए या अपने एक स्कूल बैग के लिए या अपने एक यूनिफॉर्म के लिए तरसते हैं। और ऐसे ही तरसते लोगों को या तरसते बच्चों को केंद्र में रख कर ये कहानी लिखी गई है, जिसका मुख्य उद्देश्य यही है कि जन सामान्य तक या व्यवस्था जो है हमारी उस तक ये बात पहुंच सके और उससे एक सीख मिलेगी, कोई भी बच्चा इस तरह शिक्षा से वंचित न रहे और भूखे पेट न सोए। ठीक है, अब बहुत सारी योजना सरकार की है, फिर भी इस कहानी में ऐसा दिखाया गया है कि होने के बावजूद भी वह पूरी तरह से उन लोगों तक नहीं पहुंच पाती। ठीक है, तो यहाँ पर ये कहानी समाप्त होती है पुतान के घर जाने के निर्णय से। तो यहाँ पर ये कहानी समाप्त होने के बाद हम जैसे निष्कर्ष तक पहुँचते हैं, जैसे सामाजिक व्यवस्था का चित्रण है, गरीबी का चित्रण है और मजबूरी का चित्रण है। गरीब बच्चे की एक इच्छा अधूरी रह जाती है जो शिक्षा अर्जित करने की। ठीक है, तो यहाँ पर ये कहानी समाप्त होती है। जल्द मिलेंगे हम एक नए विषय के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।